यार कल रात को ना मुझे अच्छी तरह से नींद नहीं आई, और ऐसा सिर्फ कल ही नहीं, परसों भी हुआ, उससे पहले भी हुआ, उससे पहले भी हुआ। और जब भी ऐसा होता है तब एक बहुत इरिटेशन रहता है दिमाग के अंदर, पर्टिकुलरली जब वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और लाइट सामने आते हैं तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है। और ये जो प्रॉब्लम है ना, ये प्रॉब्लम सिर्फ मेरा नहीं है, हर एक की प्रॉब्लम है। आज के ज़माने में जो लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, जो लोग घंटों भर अपने मोबाइल डिवाइस या फिर कंप्यूटर स्क्रीन, लैपटॉप स्क्रीन के सामने बैठे हुए काम कर रहे हैं, हर एक के लिए ये नींद ना आना और नींद ना आने की बीमारी, जिसको हम insomnia कहते हैं, ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। और डेवलप्ड कंट्री में तो ये बहुत सालों से ही है। अभी डेवलपिंग कंट्री में धीरे धीरे जितना काम के प्रेशर बढ़ेगा और जितना लोग डिजिटली काम करेंगे, और ये insomnia का प्रभाव भी बढ़ता रहेगा। तो insomnia है क्या चीज़? कि नींद की बीमारी, मतलब नींद ना आने की बीमारी। पर्टिकुलरली जब रात को नींद ना आए और ये एक दिन दो दिन ऐसे करते करते एक हफ्ता दो हफ्ता ऐसे टाइम बीतता जाता है, तब हम इसको insomnia कहते हैं। अगर ये एक या दो दिन के लिए होता है, उसके बाद ठीक हो जाता है, तो हम इसको एक्यूट insomnia बोलते हैं। मगर अगर ये चीज़ दो हफ्ते तीन हफ्ते या महीनों भर होता है तो हम उसको क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं क्रॉनिक insomnia. तो अब अगर किसी को insomnia का प्रॉब्लम है तो इसका treatment kya hai, इसके बारे में video है। बेसिकली ये video आपको बहुत हेल्प करने वाला है insomnia के treatment के बारे में, क्योंकि मैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊंगा, ना तो कि सिर्फ गूगल में सर्च करके, क्योंकि आप गूगल में सर्च करोगे आप बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे रिगार्डिंग insomnia. मगर मैं आपको बताऊंगा कि insomnia से मैं 2014 से डील कर रहा हूँ। और बेसिकली ये इसी के कारण होता है कि लाइफ में जब आप वर्क ज़्यादा कर रहे हो और जो वर्क में आप ज़्यादा इन्वॉल्व हो विथ डिजिटल कंटेंट, जहाँ पे आपको बैकलाइट डिवाइस की डिवाइस की जो लाइट है वो आपकी आंख में जा रहा है टिल रात को दो बजे, राइट, सुबह भी हो जाता है, हम तीन बजे से सुबह बोलते हैं तो तीन बजे तक काम काम करते करते और हम करते हैं, क्योंकि for me when I when I started my YouTube channel, जो मैं मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया जिस टाइम पे मेरा 2010 का चैनल रजिस्ट्रेशन है और स्टार्टिंग से video 2012 से, तो तब से लेकर आज तक मतलब साल भर में जब मैंने हज़ार video डाले तो हर रोज़ एवरेज तीन video रेडी करना, एडिट करना, अपलोड करना, वो भी तब 2010-12 के टाइम पे जब कोर टू डुओ का प्रोसेसर होता था तो बहुत टाइम लगता था, और उसके साथ खुद की पढ़ाई होती थी और बाकी सारे चीज़, और ये सब लेके कभी कभार ये जो insomnia का प्रॉब्लम सामने आया। तो हर एक को, जिन, जिन लोग की insomnia का प्रॉब्लम नहीं है, जिन लोग सोने के बाद ही नींद आ जाता है तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मगर जिन लोगों का ये प्रॉब्लम है ना, आप पूछो उनसे कि सारे दिन सुबह से लेकर ऐसे सर पकड़ के बैठे रहते हैं, यार क्या करेंगे, लाइफ तो बर्बाद हो गया, मतलब हर रोज़ हर रोज़ का यही यही प्रॉब्लम।
अब इस प्रॉब्लम को जानने के लिए insomnia का जो जो कंडीशन है उसको समझिए। जिन लोगों को है वो तो रिलेट करेंगे, जिन लोगों को नहीं है वो लोग इस चीज़ को देखते हुए खुद के लाइफस्टाइल को ऐसे रखेंगे ताकि ये सब कभी ना हो। देखो, बात ये होता है कि insomnia में जिन लोगों को रात में नींद नहीं आने की बीमारी स्टार्ट हो जाता है ना, तब नींद ना आने की जो प्रॉब्लम है वो तो एक जगह की प्रॉब्लम है, मगर उससे भी कहीं ज़्यादा प्रॉब्लम ये होता है, ये बात का होता है, ये चिंता का होता है कि मुझे नींद नहीं आ रहा है। तो जब हम सोए रहते हैं रात भर, हम कोशिश करते हैं कि हम हम सोने की कोशिश करें। सोने सोना एक ऐसी चीज़ है, नींद एक ऐसा चीज़ है, इसको कोशिश नहीं करना चाहिए, बिकॉज इट्स ए रिक्वायरमेंट. हमारी बॉडी की एक रिक्वायरमेंट है। बॉडी हर दिन कंटिन्यूसली जो सेल्स है फंक्शन कर रहा है, हमारे ब्रेन जो पर्टिकुलरली फंक्शन कर रहा है, उसको एक स्लीप मतलब एक एक टाइम चाहिए जहाँ पर वो स्लोली परफॉर्म करे। ऐसा नहीं कि परफॉर्मेंस तो बंद नहीं करता, क्योंकि बॉडी के मेटाबॉलिज्म जो है चलता है, रेट स्लो हो जाता है मगर चलता रहता है। तो वो जब प्रोसेस जो स्लो होता है, एक जैसे कि हम कंप्यूटर को स्लीप में रखते हैं, फिर कंप्यूटर को शट डाउन करते हैं, या शट डाउन नहीं है, ये बॉडी की स्लीप मोड है जहाँ पर बॉडी रिलैक्स करता है। तो ये चाहिए, ये डिमांडिंग है, मगर बॉडी को मिल नहीं रहा है। तो जब हम कोशिश कर रहे हैं कि हम सोने की चांस, मतलब हम देखो कि टाइम देखते हैं बार बार कि हम घड़ी उठा के देख लिया, मोबाइल से देख लिया कब दो बज रहे हैं, ठीक है चलो सोने की कोशिश करें, कोशिश करें, देखते देखते फिर से देखें दो ढाई बज रहा है, फिर से सोने की कोशिश करते हैं, देखते हैं तीन बज रहा है। तो ऐसे करते करते रात जब बढ़ता रहता है और नींद नहीं आता है हमें, तो हम कोशिश करते रहते हैं। उसका जो टेंशन होता है, उसका जो एनजाइटी होता है, हम इवन एसी रूम में भी जो धीरे धीरे हम स्वेट करने लगते हैं। और ये सारी चीज़ आप रिलेट कर सकते हो अगर आपको क्रॉनिक insomnia है तो। और और एक बात, जब ऐसा चलता है ना, एक पीरियड ऑफ फेज, मतलब चार दिन पाँच दिन या फिर एक हफ्ता दो हफ्ते तक ऐसा चल रहा है, आप हर रोज़ ऐसी फेज में से गुजर रहे हो, तब जाके छोटा मोटा अगर आवाज़ आए ना आपके सामने, बहुत छोटा मोटा दूर से कहीं दूर, मतलब यहाँ से, मतलब हम रहते हैं जहाँ पर वो रेलवे स्टेशन से ढाई किलोमीटर दूर है, और जो विंटर टाइम होता है तब वो रेल की आवाज़ जो है रात को सुनाई देता है। तो जब रात को रेल की आवाज़ सुनाई देता है बहुत दूर से, नॉर्मल अगर कोई कंडीशन है, insomnia नहीं चल रहा है, तो आप, आप उसको मतलब बॉडी उसको पिक ही नहीं करता यार, उसको पिक ही नहीं करता कान। मगर जब आपको insomnia होता है ना, दूर दूर की छोटी छोटी आवाज़ भी आपको, चीज़ें भी आपको बॉदर करने लगता है। बाय बा, कहीं पे रास्ते के अंदर कोई जो कुत्ता है वो चीख उठता है, या फिर कोई आ, पंछी हो गया वो जा रहा है, वो कुछ कर रहा है, कोई लोग जा रहा है, कोई कार जा रहा है, कोई गाड़ी जा रहा है, छोटे छोटे चीज़ भी आपको बहुत इंस्टिगेट करता है कि आपको लगता है कि बहुत आवाज़ हो रहा है, इसके कारण मैं सो नहीं पा रहा हूँ। तो ये सारे चीज़, इरिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है आपके लाइफ में, उसके कारण आपके नज़दीक के जो लोग हैं, आपके करीबी जो लोग हैं, उनके ऊपर आप क्या करते हो, आप चिल्लाते हो, चीखते हो सारी चीज़ के लिए, छोटे छोटे चीज़ के लिए आपके साथ उनका झगड़ा हो जाता है, क्योंकि आपके अंदर एक एनजाइटी डेवलप होता है, और ये एनजाइटी जो डेवलप होता है, एनजाइटी आपको सोने नहीं देता।
और इसके कारण सर दर्द रहता है। पर्टिकुलरली सर दर्द जो है पूरा सर किसी किसी का, पर मैक्सिमम क्या होता है, फ्रंट साइड, फ्रंटल साइड में दर्द होगा, फिर ये दर्द साइड, कभी-कभी साइड में, कभी-कभी बैक में, ज़्यादातर फ्रंटल और साइड में ही ये दर्द रहता है। तो इरिटेबिलिटी से कैसे बाहर आना है, insomnia से कैसे बाहर आना है, लोग पूछते रहते हैं कि insomnia की बाहर आने का आप, आप मुझे दवाई बताओ, मेडिसिन बताओ। देखो, आप मेडिसिन अगर मांगोगे भी, कोई डॉक्टर से मांगो तो मेडिसिन आपको देंगे नहीं उतने जल्दी, क्योंकि ये जो स्लीपिंग पिल्स होते हैं दैट इज़ डेंजरस, और लोग सुसाइड्स वगैरह करते हैं स्लीपिंग पिल्स लेकर। तो स्लीपिंग पिल्स विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आपको मिलने वाला है नहीं। आप अगर चाहिए थे दुकान में भी जाए, चाहिए थे दुकान में भी जाए और पूछेंगे कि या आप मुझे एक या दो दे दो, तो वो भी नहीं देंगे, शायद एक या दो दें। तो इससे काम नहीं चलेगा, क्योंकि स्लीपिंग पिल्स से क्या हो जाएगा ना, आप ट्राई मत करो। इसकी प्रॉब्लम ये होता है कि स्लीपिंग पिल्स लेने से शायद आप एक दो दिन में स्लीप आप, आप सो जाओगे, मगर उसके बाद ये आदत पड़ जाता है इसका। और यहाँ पे लिखा भी होता है स्लीपिंग पिल्स में कि it is a habit forming medication. तो हैबिट फॉर्मिंग मेडिकेशन हमें कभी भी ट्राई नहीं करना चाहिए, इसीलिए क्योंकि उसका अगर आदत लग जाए ना आपको, तो ये ड्रग जैसा बन जाएगा आपके लिए। तो विदाउट दैट मेडिसिन आपको कभी भी नींद नहीं आएगा। आप चाहते हो कि सारे लाइफ, अगर आपके आज के एज बीस बाईस साल से लेकर अट्ठाईस तीस साल के बीच लोगों का ही ज़्यादा insomnia का प्रॉब्लम है, तो इस एज से लेकर अभी जितने दिन तक आप जियोगे, आप हर रोज़ स्लीपिंग पिल लेके जियोगे, ऐसा नॉर्मल नहीं है। हर रोज़ आप नर्व की जो स्टिमुलेशन है उसको सप्रेस करोगे मेडिसिन लेकर, ये पॉसिबल, ये बहुत गलत होगा। आप ये मत करो, इससे बेहतर आप, और इससे क्या होना, इससे आप कंप्लीटली चीज़ से बाहर नहीं आ पाओगे। अगर insomnia से कंप्लीटली बाहर आना है, मुझे पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं उसके साथ आपके बात करूंगा आपसे। आज भी मैं जो काम करता हूँ रात भर, डेढ़ दो बजे बज, बज, बज ही जाता है रात को, और सुबह हम उठते हैं, ज़्यादा सुबह नहीं उठ सकते, सात साढ़े सात बजे उठते हैं। तो ये प्रोसेस फिक्स हो चुका है, पाँच पाँच five and thirty five five और थर्टी मिनट्स का sleep in twenty four hours, I think it's fine, it's working well, it's not a bad thing. अगर आप <clears throat> वो जो स्लीप स्पैन है उसमें ठीक ठाक तरीके से स्लीप पैटर्न को फॉलो करते हो तो। तो अभी बात करते हैं कि insomnia को अगर ट्रीट करना है तो कौन-कौन सी चीज़ आपको फॉलो करना है। ये एक लाइफस्टाइल मेडिएटेड डिजीज़ है, ऑल्टरनेटिव लाइफस्टाइल में जो हम रहते हैं उसी के कारण ये डिजीज़ होता है। तो उसी ऑल्टरनेटिव लाइफस्टाइल्स को यहाँ से मॉडिफाई करना पड़ेगा, बाहर निकालना पड़ेगा, तब जाके डिजीज़ को हम रिवर्स, इसे रिवर्स डिजीज़ हमको रिवर्स करना है ये प्रोसेस को। तो पहली बात तो है, जो चीज़ आप एकदम फॉलो करो स्ट्रिक्टली, जि, जिस चीज़ को फॉलो करके मुझे बेनिफिट मिला, वो चीज़ ये होता है कि insomnia को प्रिवेंट करने के लिए हर एक के लिए अलग-अलग टाइप की जो नुस्खे हैं वो काम आते हैं। जैसे एक बात तो है, ये सारे चीज़ सिर्फ एक चीज़ फॉलो करने से नहीं होता, दो तीन कॉम्बिनेशन में काम करते हैं। जैसे मेरे लिए जो चीज़ काम किया मैं वही बात आपको बता रहा हूँ यहाँ पर। एक बात तो है कि मैं क्या करता था, मैं सोने से जस्ट पहले, ये दो बजे तक मुझे काम करना है, करना ही है। देखो लोग बोलेंगे आपको कि आप जल्द से जल्द सो जाओ, जल्द से जल्द उठ जाओ, ये सारी चीज़ आपको सर्च करके मिलेगा, मगर ये पॉसिबल नहीं है। कहाँ पॉसिबल है? दिन में इतना काम होता है, उसके बाद वीडियो एडिट करना होता है, अपलोड करना होता है, बहुत सारे काम होता है, होता नहीं है हमारे लिए। तो मैं कभी भी अर्ली टू बेड नहीं जा पाया, नौ बजे मैं सो नहीं पाया। जो लोग सो पाते हैं बहुत अच्छी बात है। वो स्टाइल, वो लाइफस्टाइल में नहीं बोल रहा आपको, आप ही के लाइफस्टाइल में इसको फिक्स करो। कैसे करोगे? सोने से जाने से पहले पहले एटलीस्ट दस से पंद्रह मिनट, आखिरी जो दस से पंद्रह मिनट हो उसमें आपको ये स्मार्टफोन डिवाइस आपसे दूर कर दो एकदम। मतलब सोने के बाद कोई ऐसे ऐसे देखते रहते हैं ना, ये इतना नज़दीक ला के मोबाइल को देखते, सोने से दस पंद्रह मिनट पहले, एटलीस्ट दस मिनट पहले उसको बात कर दो, चार्ज लगा के रख दो या फिर कुछ जो भी करना है उसको साइड में रखो और बाथरूम जाओ और पानी, पानी से नहा, अगर नहा सकते हो तो अच्छी बात है। स्लीप मतलब नहाना before sleeping is very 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 powerful to नींद आने के लिए। वो अगर गर्मी के दिन है तो आप नहा सकते हो, और अगर गर्मी के दिन ना हो, विंटर टाइम हो, तो आप क्या करें, आप पानी को लेकर थोड़ा, अगर, अगर बहुत ठंडा है पानी विंटर में तो उसके साथ थोड़ा गर्म पानी मिलाकर उस पानी से पा और उसके साथ साथ प्रेशर पॉइंट्स जो होता है, ये जगह होता है, ये सारे जगह होता है, ये सारे जगह होता है, ठीक है, यहाँ पे पानी की अप्लाई करो थोड़ा बहुत, नहाना नहीं है पूरा, अप्लाई करो, मुंह में पानी अप्लाई करो, फ्रेश हो जाओ। हो जाके थोड़ा बहुत अगर आपके घर में बालकनी है वहाँ पे जाके थोड़ा वॉकिंग करो, या फिर सिर्फ just just stay there for a while, five three four minutes, फिर उसके बाद आके बेड पे आ जाओ। पहली ये चीज़। अब दूसरी बात, अगर कंटिन्यूसली आपको ऐसा हो रहा है कि नींद नहीं आ रहा है, एक हफ्ता हो गया, दो हफ्ते हो रहा है, आप और आप मतलब आप you can not take it any more, मतलब कैसे आप इसको ब्रेक कर पाओगे? क्योंकि वहाँ पर आपको एक, जब रात आएगा ना, जब जब अंधेरा आ जाएगा, आपको डर होने लगेगा कि ये नौ बज रहे हैं, दस बज रहे हैं, ग्यारह बज रहे हैं, अभी मुझे सोना है, मुझे कैसे सोना है क्योंकि मुझे नींद नहीं आएगा, तो मैं क्या करूँ? तो उसके लिए दो चीज़ आप ट्राई करके देख सकते हो। एक तो बात ये होता है कि जहाँ पर आप सोते हो ना, घर को चेंज करो। अगर घर में मतलब आपकी जहाँ पे रहते हो आप, दो तीन बेड है, बेडरूम है, तो एक बेडरूम को चेंज करके और एक बेडरूम में सोने की कोशिश करो। अगर बेडरूम अलग से नहीं है, एक ही बेड है, उसमें आप डायरेक्शन चेंज कर लो अपना, हेल्प होता है, बहुत हेल्प होता है। डायरेक्शन चेंज कर लो, जहाँ पे सर रखते हो, पैर रखते हो, उसको डायरेक्शन चेंज कर लो, साइड चेंज कर लो बेड का, या फिर बेड को ही ओरिएंट कर दो दूसरी जगह पर। इस चीज़ से बॉडी का, बॉडी के अंदर एक पैटर्न होता है, क्लॉक होता है, वो क्लॉक को थोड़ा डिस्टर्ब हो, हो जाता है, जिस चीज़ के वजह से स्लीप नहीं होता है, नींद नहीं आता है, ये चीज़ फिक्स हो जाएगा। तीसरी चीज़, तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इससे हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। और ये एक सिलसिला, ये एक सिलसिला होता है ना, नींद नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, पाँच आठ दस दिन, जब भी एक दिन नींद आ जाएगा ठीक से, दो दिन आ जाएगा, फिर से ना आप कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा ना, नींद तो मुझे आता है, नींद तो मुझे आ रहा है। तब क्या लगे ना, ये डर नींद ना आने का, वो डर से आप बाहर आ जाओगे। जब डर से बाहर आ जाओगे ना, डर बहुत बुरी चीज़ है। डर आपको आपके शरीर को पूरा ख़त्म करके रख देता है। तो डर मेंटली आपको बहुत वीक कर देता है। तो डर से जब बाहर आ जाओगे तब ऑटोमेटिकली जो है आपकी माँ, आपकी जो शरीर के ऊपर जो कंट्रोल है, ब्रेन के ऊपर जो कंट्रोल है, वो फिर से आ जाएगा और धीरे धीरे फिर से ये स्लीपिंग पैटर्न जो है नॉर्मल हो जाएगा। इससे होता है तो ठीक है। अभी देखो फोर्थ चीज़, स्लीप के लिए बहुत सारा आप शायद आप ऑनलाइन में सर्च करते हो तो देखोगे कि बहुत सारे म्यूज़िक है, बोलते हैं सिग्मा वेव, डेल्टा वेव, ये वो से। अब बात ये होता है कोई वेव की बात तो मुझे आई एम नॉट, मैं पर्टिकुलर रिसर्च करके नहीं देखा, मगर मैं ये चीज़ देखा कि कुछ सूदिंग म्यूज़िक होता है, एम्बिएंट म्यूज़िक होता है, कुछ कुछ लोगों को स्लीप करने के लिए वो हेल्प करता है। अब कुछ कुछ लोगों को हल्का सा म्यूज़िक भी इरिटेट करता है। तो अगर आपको म्यूज़िक यहाँ पे सूदिंग लग रहा है तब आप ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज डोंट ट्राई इट। और एक बात होता है, apart from the digital things, अगर कुछ पढ़ना है, जैसे कि reading book is very good habit to fall asleep. रात को बुक पढ़ने का एक हैबिट बना लो, क्योंकि जब बुक पढ़ते रहते हो ना, पन्ना पढ़ते हो आप, एक एक चीज़ पढ़ते हो, धीरे धीरे ब्रेन प्रोसेस करता है और, और ये एक, एक, एक इंटरेक्शन बनता है एक, एक आ, किताब के साथ। वो बनते बनते ना एक अच्छा इंटरेस्टिंग स्टोरी हो या थ्रिलर हो, कुछ स्टोरी पढ़ रहे हो आप, पढ़ते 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 आपको ऐसे नींद आएगा तो आप वो किताब को रख के सो सकते हो। ये सारे ये हेल्दी हैबिट्स है और ये एक दिन में नहीं आता है। अगर आप ये हैबिट मतलब पहले आप पढ़ते थे या करते तो ठीक, जैसे कि मेरे लिए मैं, मैं किताब पढ़ता था कंप्लीट का मतलब मेरे कंप्लीट स्कूल डेज से लेकर वही मेरा रूटीन था। रात को मैं सोता तब तो मोबाइल फ़ोन्स नहीं थे, मैं किताब पढ़ते पढ़ते सो जाता। सब्जेक्टिव किताब नहीं, कोई बाहर की कोई स्टोरी सन वगैरह। तो वो हैबिट अगर आप रिपीट कर सकते हो ना तो बहुत अच्छी बात है, मगर अगर नहीं कर सकते हो तो अलग चीज़ें बताता हूँ। अब देखो ये सारी चीज़ आप आजमा लिए, ठीक है। और एक बात, नींद ना आने की और एक प्रॉब्लम ये होता है कि दोपहर को अगर आप नैप लेते हो या फिर दिन में कहीं भी, दिन भर में कहीं भी अगर आप नैप लेते हो, शॉर्ट नैप एक या दो घंटे की, तब भी जाकर रात को नींद नहीं आता। और रात को नींद ठीक ठाक से होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बॉडी के लिए, क्योंकि बॉडी रात को ही प्रिपेयर होता है स्लीप होने के लिए। रात को ही वो हार्मोन रिलीज़ करता है, स्लीप स्लीप हार्मोन्स जो है वो रिलीज़ करता है। अभी बात ये होता है कि दिन में अगर नैप ले तो अभी ये होता है कभी कभी किसी बार जब insomnia होता है ना तो दिन में नींद आ जाता है, रात को नहीं आता। तो अगर ऐसा हो रहा है कि दिन में हो रहा है, नींद में नींद आ रहा है, तीन चार पाँच घंटे, तीन घंटे सो लो दिन में, ठीक है, रात को फिर नींद ना आता है ना तो आप काम करो, आप काम करते रहो तब तक करो, ये मत सोचो कि क्यों नींद नहीं आ रहा है, काम करते रहो, करते करते जब थक जाओगे ना, दो बजे, तीन बजे, चार बजे आके सो लेना। दोपहर को ऐसे भी तीन घंटे सो लिया आपने, फिर रात को अगर आप तीन घंटे फिर से सो लो तो इनमें छः घंटे पूरा हो जाता है। देखो ये लाइफ आपका जो पूरा पैटर्न है ना स्लीप साइकिल, ये आपके हिसाब से, आप किसी की बोले हुए रूटीन को ए टू जेड फॉलो नहीं कर सकते, ये मेरा मानना है।
पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप ले सकते हो या फिर आप, आप छोड़ सकते हो, मगर आप उसको ऐसे नहीं कर सकते। और एक बात कि अगर दिन भर आप काम करते हो एक ऐसे एनवायरनमेंट में जहाँ पर दिन भर लाइट, जैसे कि मैं मेरा ऑफिस में है, यहाँ पे बेसिकली ऑफिस में पर्टिकुलरली मैं जहाँ पे काम करता हूँ वहाँ पे खिड़की यहाँ पे नहीं है, बैल्कनी में जाने के बाद मुझे लाइट मिलता है, सनलाइट, तो उससे दो प्रॉब्लम मेरे लाइफ में आ गया। तो सनलाइट नहीं मिलता है तो विटामिन डी बॉडी में नहीं डेवलप होता है, क्योंकि स्किन में विटामिन डी डेवलप होता है सनलाइट से, वो मुझे मिलता नहीं है। अब दूसरी बात होता है आर्टिफिशियल लाइट, दिन में भी जो एनवायरनमेंट है रात में भी सेम एनवायरनमेंट है। बेसिकली मैं ये वीडियो कब बना रहा हूँ आपको पता नहीं है, ये दिन में बना रहा हूँ मैं, रात को बनाता हूँ तो सेम आपको सेम टोन नजर आएगा, क्योंकि यहाँ पर कोई बाहर का लाइट ही नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में भी बॉडी कंफ्यूज हो जाता है कि ये दिन या रात है, तो हार्मोन कब निकाले जो स्लीपिंग हार्मोन है। तो आपको ऑफिस में अगर ऐसा ही कंडीशन का सामना करना पड़ता है तो वहाँ पे आपकी बॉडी में ये प्रॉब्लम होने के चांसेस है। तब जाके क्या करना है ना, आपको पॉसिबल है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट करो विद अदर पीपल, बाहर निकलो। बाहर मतलब इंडोर नहीं, आउटडोर। आउटडोर जाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है भाई। आउटडोर अगर आप निकलते हो, जहाँ जहाँ मतलब जहाँ सनलाइट है, दिन में सनलाइट है, वहाँ पर आप थोड़ा वहाँ पे जॉगिंग किया, फिर बैठे रहें कहीं पे, थोड़ा आप walking, not utilising anything, cycle लेके जा सकते हो मगर कोई मोटर या फिर कार नहीं। आप पैदल जाओ या फिर साइकिल लेके जाओ, थोड़ा साइकिलिंग करो या फिर पैदल घूमो, एक्सरसाइज भी हो जाएगा। और उससे देखेंगे कि बहुत बेनिफिट मिलता है एक बॉडी को ना, एक एक क्यूज़, जो बॉडी का जो रिसेप्टर्स होता है उसको क्यूज़ मिलता है कि कहाँ पर है इंसान। बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक घर पे रह लिए, मुझे ऐसा होता था कि कंटिन्यूसली मैं घर पे हूँ, मुझे पता नहीं आठ दिन हो गया मैं बाहर निकला ही नहीं हूँ, कि मेरा काम घर से है, आठ दिन हो रहे हैं मैं बाहर निकलना निकलने ना आ रहा हूँ, मैं मुझे क्यों कुछ मांग मांगना है तो मैं यहाँ पर ऑर्डर कर रहा हूँ, मेरे घर पे आ रहा है चीज़ें। तो ये actually it's very bad for your health, very very bad for your health. तो वहाँ पे क्या करना है ना, आपको कंटिन्यूसली आप मांग मांग सकते हो कुछ चीज़ अगर चाहिए, आपके टाइम नहीं आते, मगर थोड़ा टाइम निकल के बाहर जाओ, थोड़ा बहुत बाहर जाके घूमो, इससे काम आता है। दस पंद्रह मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। और एक चीज़ अगर उससे भी नहीं होता है तो फाइनल एक ट्रिप है जिससे होता ही होता है जनरली, वो होता है कि आप एक वैकेशन पे जाओ। और vacation means truly vacation. Vacation मतलब ये कैमरा ऑन करके ऐसे देखना नहीं कि क्या है क्या, और ये फिर व्लॉगिंग कर रहे, नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं। वैकेशन मतलब जहाँ पे आप आँख को, आप चीज़ों को देख रहे हो, आप प्रोसेस कर रहे हो चीज़ों को, that is called a vacation. और ऐसे जगह जाओ जहाँ पर क्राउड कम हो, एक ऐसा जगह जहाँ पर सिटी से बाहर हो, क्राउड कम हो, एनवायरमेंटल फीचर्स ज़्यादा हो, एक होम स्टे में रह लो, आप स्टे कर लो, उन लोगों के साथ बात करो, उन लोगों का लाइफस्टाइल के बारे में जानो, ठीक है। और नए जगह पे जाओगे तो वहाँ पर नया जगह, नया सेटअप ऑफ स्लीप, तो स्लीप पैटर्न जो डिसरप्ट करना है आपको, अगर नींद ना आने की ये बीमारी उसको डिसरप्ट करना है तो यहाँ पे वो चीज़ आप कर सकते हो।
तो ये सारे चीज़ आप फॉलो करो। देखो एक के बाद एक मैंने बहुत सारे टिप्स आपको बताए, सारे के सारे प्रैक्टिकली अप्लाइड टिप्स है मेरे लिए। तो एक्चुअली ये साइक्लिकल फेज में आता है ना insomnia, कभी कभार तो एक दो हफ्ते के लिए रह जाता है, उसके बाद अगर ये ठीक हो गया, फिर ठीक होने के बाद दो महीने तीन महीने कोई बात नहीं, नींद आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं चल रहा है। अभी फिर से नींद ना आने की बीमारी होगा तो फिर से चलेगा पाँच दिन दस दिन एक हफ्ता दस दो दिन दस दिन, फिर उसके बाद अगर ठीक कर दो तो फिर से एक स्ट्रेच ऑफ डेज वो चलता है। तो ये ये जो नींद ना आने की सिलसिला उसको आपको ब्रेक करना है, उसको आपको तोड़ना है। वो आप जब तोड़ लोगे तो बाकी के काम जो बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो ये बात होता है insomnia के treatment. देखिए कोई मेडिसिन नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ से, क्योंकि insomnia की सबसे बड़ी जो यहाँ पर ड्रिविंग फोर्स है insomnia होने की, वो चीज़ होता है एनजाइटी और डिप्रेशन। अंदर अंदर आप डिप्रेस्ड हो कुछ कारण, या फिर एनजाइटी है कुछ चीज़ों को लेकर, काम को लेकर, शायद ये कहा काम जो मैं कर रहा हूँ फिनिश नहीं होगा, कंपटीशन आ गया, कंप्यूटर के साथ मैं कैसे लड़ूंगा, ये सारी चीज़ हो सकता है। या फिर आप काम कर रहे हो कोई कोई ऑफिस में, तो ऑफिस में टारगेट दिया जा रहा है, आप टारगेट मेट नहीं कर पाओगे, क्या होगा, ऑफिस पॉलिटिक्स को कैसे डील करोगे, स्टूडेंट्स हो तो पढ़ाई कैसे ख़त्म करोगे, स्टूडेंट हो तो पर्टिकुलरली एग्जाम आ जाएगा तो एग्जाम का एनजाइटी, ये सारे चीज़ें, ये सारे फियर्स एक साथ मिलकर आपको सोने नहीं देते। और इस सारी चीज़ को आपको चेंज करना है तो आपको एनजाइटी से बाहर आना है। तो बेसिकली एनजाइटी डायरेक्टली तो कोई बीमारी नहीं है, मगर एनजाइटी से हज़ारों बीमारी ट्रिगर हो सकता है, ठीक है। उसके बारे में बाद में बात करेंगे कि एनजाइटी कौन कौन सी बीमारी ट्रिगर कर सकता है। मगर ये video मैंने दिल से बनाया है क्योंकि ये video मान लेना कि insomnia के तरफ से दूसरे insomnia के लोगों के लिए बनाया हुआ है। तो video को अंत तक देखें और अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक करें और ये बताएं कि कौन सी टिप आपको हेल्प किया आपके ये स्लीप साइकिल को वापस पाने में। अभी खैर मैंने बात करें तो insomnia से मैं कुछ महीने के लिए तो अभी नहीं है। जब एडमिशन के टाइम चलता है हमारे यहाँ पर, जब मुझे मार्केटिंग करना होता है या फिर वो सारी चीज़ें होते हैं, तब जाके एनजाइटी फिर से बनता है, फिर से होता है, क्योंकि तब जाके बहुत लेट नाइट हम काम करते हैं। हाँ हाँ ऑब्वियसली अगर अर्ली आप बेड पे जाते हो तो आपको insomnia होने के चांसेस कम होता है, मगर टाइम नहीं मिलता, तो ये सारी चीज़ चलता रहता है। तो ख़ुद को एक एक कुछ कुछ रूटीन बनाना पड़ता है जिससे स्लीप रूटीन, स्लीप पैटर्न आप मेंटेन कर पाओ। कोई इम्प्रैक्टिकल चीज़ को आप फॉलो मत करो जिसको आप नहीं मेंटेन कर पाएंगे। जो चीज़ मैंने बताया वो आप कर सकते हो, आप बहुत अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। कोई बात नहीं, अगर आपको insomnia है, हज़ारों करोड़ों लोगों को है दुनिया भर में, और अगर आपको insomnia है इसका मतलब आप कुछ चीज़ को लिए सोचते हो। So you are a person who thinks about things, right, who thinks about something. So इसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो चलिए, video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, शेयर करें इस video को अपने दोस्त को और कलीगों को साथ, ताकि बाद में हम ऐसे video आपके लिए फिर से ला पाए। Thank you, bye.